Hello, hi guys, how are you? I am Neeraj Tiwari. Welcome to to listeners, viewers and subscribers. Guys, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करता हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी तैयारी में व्यस्त होंगे। बेटा ये वीडियो tgtart से संबंधित है और मोस्ट इंपॉर्टेंट है, क्योंकि 20वीं शताब्दी से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण कला के प्रश्न हम लोग देखेंगे जो कि 20वीं शताब्दी से संबंधित हैं। ठीक है, तो 20वीं शताब्दी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आप लोग देख रहे होंगे पहला ही क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो बहुत बार रिपीट हुए हैं क्वेश्चंस, उनकी हम लोग प्रैक्टिस कर रहे हैं। आइए क्वेश्चन नंबर एक की बात करते हैं। देखा गया है घनवादी कलाकृतियों को किस रूप में देखते हैं? तो घनवादी कलाकृतियों को मूल रूप से जो है वो देखा जाता है तो घन और शंकुओं के रूप में ही देखा जाता है। जैसा कि इसके नाम से ही पता चलता है कि घनवादी तो यानी घन से ही संबंधित है। राइट आंसर इसका डी बन जा रहा है। तीस क्वेश्चन हैं, कितने क्वेश्चन आप लोग कर सकते हैं सही सही कमेंट के माध्यम से जरूर बताएँ। क्वेश्चन नंबर दो पूछा गया घनवाद में कितने आयाम होते हैं? तो बेटा घनवाद में मूल रूप से तीन आयाम होते हैं, तीन आयाम। ठीक है, राइट आंसर इसका सी हो जा रहा है। क्वेश्चन नंबर तीन पूछा गया है अमूर्त कला का प्रथम घोषणा पत्र किस वर्ष प्रस्तुत किया गया था? तो अमूर्त कला का जो पहला घोषणा पत्र है वो मूल रूप से 1910 में प्रस्तुत किया जाता है। 1910, B is the right answer. Question number चार की बात करते हैं। चार में पूछा गया है परिच्छेद की दृष्टि से हमें घन में कितने पक्ष दिखाई पड़ते हैं? तो बेटा परिच्छेद की दृष्टि से देखें तब भी घन में मूल रूप से तीन ही पक्ष दिखाई देंगे। राइट आंसर इसका भी बी ही बन रहा है। क्वेश्चन नंबर पाँच, क्वेश्चन नंबर पाँच पूछा गया है कौन से दो कलाकारों ने ज्यामितीय चलन, चमकदार रंगों एवं तकनीकी का समावेशन अपने चित्रों में किया था? तो वो जो कलाकार थे वो पिकासो और ब्राक थे। पिकासो से क्वेश्चन बहुत बार बना है, इसलिए क्वेश्चन ये भी इंपॉर्टेंट है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर छः, पुनः क्वेश्चन ही पूछ लिया गया, पिकासो किसके समय में पैदा हुआ था? तो पिकासो का जो है मूल रूप से संबंध आभास चित्रण के रूप में होता है, आभासी चित्रण, इसका राइट आंसर डी हो जा रहा है। क्वेश्चन नंबर सात पूछा गया है ब्राक और पिकासो ने जिस शैली को जन्म दिया उसे किस नाम से पुकारा जाता है? तो ब्राक और पिकासो ने मूल रूप से घनवाद शैली को ही जन्म दिया है, इसलिए इसका राइट आंसर सी हो जा रहा है। तीस क्वेश्चन से कितने क्वेश्चंस आप लोग सही कर सकते हैं कमेंट के माध्यम से जरूर बताना है। क्वेश्चन नंबर आठ पूछा गया है मुर्गा किस कलाकार की मूर्ति है? बेटा ये क्वेश्चन tgtart में छप चुका है। मुर्गा किस कलाकार की है? तो ये पिकासो की है। पिकासो की फेमस जो है एक चित्र है, मूर्ति है। राइट आंसर इसका डी हो जा रहा है, मुर्गा। क्वेश्चन नंबर नौ, ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है।
एविगनन सुंदरियां चित्र किसने चित्रित किया है? ऑप्शंस चार दिए गए हैं, लेकिन एविगनन सुंदरियां जो हैं मूल रूप से बनाया गया है पिकासो के ही द्वारा। पिकासो इसका राइट आंसर है। मुर्गा भी इनका एक फेमस जो है मूर्ति है, मुर्गा। ठीक है, इससे पहले आपने सॉल्व किया है क्वेश्चन। क्वेश्चन नंबर दस पूछा गया है घनवाद का प्रथम चित्र किसका था? तो घनवाद में जो सबसे पहला चित्र बनाया जाता है बेटा वो पाब्लो पिकासो के द्वारा ही बनाया जाता है। पाब्लो पिकासो राइट आंसर इसका सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये क्वेश्चन कई बार रिपीट हुआ है। घनवाद का जन्म वर्ष है। तो बेटा घनवाद मूल रूप से पैदा होता है उन्नीस सौ सात में, उन्नीस सौ सात में पैदा हो जाता है घनवाद। और घनवाद आप सब जानते हैं कि समस्त अमूर्त कलाओं का जनक भी घनवाद ही कहलाता है। बीसवीं शताब्दी से संबंध रखता है और उन्नीस सौ सात में पेरिस में इसका जन्म होता है, पेरिस में। ठीक है, तो घनवाद उन्नीस सौ सात में जन्मा है। राइट आंसर इसका बी हो जा रहा है। क्वेश्चन नंबर बारह पूछ लिया गया है पाब्लो पिकासो किस वाद से संबंधित हैं? तो बेटा पाब्लो पिकासो का मूल रूप से जो संबंध है वो घनवाद से है। लगातार ये तीसरा बार क्वेश्चन रिपीट हुआ। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर तेरह पूछा गया है घनवाद का प्रवर्तक कौन था या कौन थे? तो बेटा घनवाद के जो प्रवर्तक माने जाते हैं वो पिकासो और ब्राक माने जाते हैं। पिकासो और ब्राक, इसका राइट आंसर क्या हो जा रहा है? बी बन रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौदह पूछा गया है तीन संगीतज्ञ, इतना इंपॉर्टेंट है चौदह नंबर क्वेश्चन, क्या बताएं, बहुत बार ये रिपीट हुआ क्वेश्चन। तीन संगीतज्ञ किसकी फेमस पेंटिंग है? तो बेटा तीन संगीतज्ञ को मूल रूप से पिकासो ने ही जो है पेंट किया था। राइट आंसर इसका फर्स्ट हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर पंद्रह पूछा गया है पिकासो को आधुनिक काल की प्रेरणा ली। तो पिकासो ने आधुनिक काल को मूल रूप से कहाँ से सीखा है? तो अफ्रीकी मुखौटों से ही सीखा है, अफ्रीकी मुखौटा। राइट आंसर इसका फर्स्ट हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सोलह पूछ लिया गया है लेस डेमाइसेलेस, लेस डेमाइसेलेस निम्न में से किसका चित्र है? तो लेस डेमाइसेलेस जो है मूल रूप से पाब्लो पिकासो के द्वारा ही बनाया गया है। मुर्गा भी इनका सबसे फेमस करता है, कई बार पूछा जा चुका है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सत्रह पूछा गया है नीला एवं गुलाबी अवधि किसकी कही जाती है? तो नीली एवं गुलाबी अवधि मूल रूप से जो कही जाती है वो पाब्लो पिकासो के ऊपर कही जाती है। पाब्लो पिकासो इसका राइट आंसर है डी। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह पूछा गया सर्वाधिक प्रसिद्ध चित्र जो है शांति किसके द्वारा बनाया गया था? तो जो शांति का चित्रण है वो भी पिकासो के द्वारा ही बनाया गया है और पिकासो घनवाद से संबंध रखते हैं, ध्यान रखना है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस पुनः पूछ लिया गया पिकासो की मृत्यु किस वर्ष होती है बेटा? तो डाटा मोस्ट इंपॉर्टेंट है, बीसवीं शताब्दी में इनकी हो जाती है मृत्यु, तो इसका राइट आंसर ए हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बीस पूछा गया है कलाकार पाब्लो पिकासो किस शैली के लिए प्रख्यात हैं?
तो मूल रूप से इनकी शैली कौन सी होती है बेटा? अमूर्तन्य शैली होती है। अमूर्तन्य शैली के लिए पाब्लो पिकासो जाने जाते हैं। मूर्तियों का सबसे ज़्यादा जो है इनका काम किया है पाब्लो पिकासो ने, इसलिए अमूर्तन्य शैली इसका राइट आंसर है बी। क्वेश्चन नंबर इक्कीस पूछा गया है, अपने पिंक पीरियड के लिए कौन फेमस है? तो पिंक पीरियड के लिए भी पाब्लो पिकासो ही सबसे ज़्यादा फेमस हुए हैं। इसका भी राइट आंसर डी बन जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर बाईस में पूछा गया है, पिकासो का जन्म कहाँ हुआ था? तो बेटा पिकासो का जन्म मैंने पहले ही बताया है कि स्पेन में हुआ है। स्पेन में पिकासो का जन्म हुआ है, जबकि घनवाद का जन्म, घनवाद का जन्म पेरिस में होता है। घनवाद, घनवाद का जन्म पेरिस में होता है, और जबकि पिकासो का जन्म जो है वो स्पेन में होता है। पिकासो का जन्म स्पेन में होता है, ठीक है। पिकासो का जन्म स्पेन में होता है। घनवाद के जो प्रवर्तक हैं वो पिकासो हैं, ठीक है। घनवाद के प्रवर्तक पिकासो और ब्राक दोनों लोग हैं। क्वेश्चन नंबर तेईस पूछा गया है, पिकासो का विश्वविख्यात चित्र ग्वेर्निका किस शैली से आधारित है? तो ग्वेर्निका जो शैली है वो मूल रूप से घनवादी भी है, अति यथार्थवादी भी है और अभिव्यंजनावादी भी है। तो अभिव्यंजनावादी, अति यथार्थवादी और घनवादी तीनों से संबंध रखता है ग्वेर्निका का चित्रण, तो इसलिए इसका राइट आंसर डी हो जा रहा है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करते हैं। पूछा गया है प्रसिद्ध चित्र ग्वेर्निका के चित्रकार कौन है? तो बेटा ग्वेर्निका मूल रूप से बनाया है पिकासो साहब ने। राइट आंसर इसके बी बन जा रहे हैं। क्वेश्चन नंबर पच्चीस पूछा गया है पिकासो का प्रसिद्ध चित्र है। तो पिकासो का सबसे फेमस जो चित्र है वो इन चारों में से है मिने तोरमासिया, मिनोतोरमासिया ही राइट आंसर इसका बनेगा, ठीक है। Last Supper, sunflower, birth of Venus ये नहीं है। पिकासो का जो फेमस चित्र है मिनोतोरमासिया ही, राइट आंसर इसका बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर छब्बीस की बात करते हैं। छब्बीस में पूछा गया है प्रख्यात चित्र ग्वेर्निका किस माध्यम में निर्मित है? तो बेटा ग्वेर्निका का जो चित्रण है मूल रूप से कैनवास के तैल चित्रों पे ही, तैल रंगों पे ही बनाया गया है। राइट आंसर इसका भी बी बन जा रहा है। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस पूछ लिया गया द स्टूडियो के कलाकार कौन थे? तो बेटा द स्टूडियो के कलाकार भी पिकासो ही थे। राइट आंसर इसका भी बी ही बनेगा। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, स्टूडियो के कलाकार कौन हैं या स्टूडियो का कलाकार कौन था? तो ये पिकासो ही थे। राइट आंसर इसका बी हो जा रहा है। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस में पूछा गया है रेमंड ड्यूशा विरली ने हर शीर्षक से मूर्तियां बनाई हैं, तो मूर्तियां किससे बनी हैं बेटा ये पूछा गया है। जो हर शीर्षक से मूर्तियां बनी हैं वो मूल रूप से कांसा से बनी है। कांसा इसका राइट आंसर है, कांसा, ठीक है, B is the right answer. Question number उनतीस पूछा गया है घनवाद के प्रेरणा लेने के उपरांत निज विशेषता वाले कलाकार का नाम बताओ। तो घनवाद से प्रेरणा लेने के बाद जो है कलाकारी अपनाने वाले राम कुमार जी हैं। इसके राइट आंसर डी बन जा रहे हैं, Ram Kumar. Next second last question है ये, असंबद्ध चित्रकार का नाम बताओ। चार ऑप्शंस दिए गए हैं, पिकासो, ब्राक, लेजे और साल्वाडोर डाली। तो इसमें असंबद्ध बताना है, यानी इन लोगों से संबंध नहीं रखने वाला, यानी थोड़ा सा विभिन्न हो, तो वो अल साल्वाडोर डाली है। ठीक है, इसका राइट आंसर डी हो जाएंगे। लास्ट क्वेश्चन, घनवाद कितने प्रकार का होता है? तो बेटा जो घनवाद है वो मूल रूप से दो प्रकार का होता है। ठीक है, घनवाद मूल रूप से दो प्रकार का होता है। घनवाद का जन्म पेरिस में होता है, 1907 में घनवाद का जन्म होता है। आप लोगों ने अभी तक देखा घनवाद से संबंधित सभी क्वेश्चंस। घनवाद के प्रवर्तक पिकासो जी हैं और एक प्रवर्तक ब्राक जी हैं। ठीक है, डाटा इंपॉर्टेंट था, उन्हीं को शामिल किया गया है। आप लोगों को कैसा लगा कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। अगर चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें, जिससे कि नोटिफिकेशन आपको टाइम से मिले और आप चैनल का भरपूर लाभ ले सको। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।